साथियों नमस्कार, हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो हिंदी लिखने का अभ्यास करें। हिंदी लिखने का अभ्यास करें कि आज की इस वीडियो में हम एक छोटी सी कहानी लेकर आए हैं। कहानी का नाम है कपटी मित्र की कहानी। तो आइए कपटी मित्र की कहानी के माध्यम से हम लोग हिंदी लिखने का अभ्यास करेंगे। आप भी अपना कॉपी और पेन लेकर हमारे साथ-साथ लिखिए। तो लिखेंगे, किसी जंगल में एक गीदड़, किसी का में छोटी की मात्रा, सा में बड़ी की मात्रा, किसी जंगल में, जा में अनुसार बिंदु, गा और लागल जंगल। आप भी हमारे साथ साथ लिखते रहिए, क्योंकि लिखना सीखने के लिए स्वयं से लिखना बहुत ज़रूरी होता है। तो आगे लिखेंगे, में जंगल में, किसी जंगल में, माँ में एक ही मात्रा अनुसार बिंदु, एक गीदड़, ए और का एक गीदड़, गा में बड़ी की मात्रा दा और गीदड़, और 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 एक ऊंट, बड़ा ऊ चंद्र बिंदु और टा ऊंट रहते थे। रा और ह रह, ता में एक ही मात्रा ते रहते, था में एक ही मात्रा थे। उन दोनों में बड़ी मित्रता थी। उन दोनों में छोटा ऊ और न उन, दा में ओ की मात्रा, ना में भी ओ की मात्रा अनुसार बिंदु दोनों में, मा में एक ही मात्रा अनुसार बिंदु में बड़ी, ब ड़ा में बड़ी की मात्रा बड़ी मित्रता, माँ में छोटी की मात्रा त्र, ता में बड़िया की मात्रा मित्रता, था में बड़ी की मात्रा थी। विराम लिखेंगे। आगे लिखेंगे, गीदड़ नदी के दूसरे किनारे पर। गीदड़, गा में बड़ी की मात्रा दा और गीदड़, नदी के न, दा में बड़ी की मात्रा नदी के, का में एक की मात्रा के दूसरे, दा में छोटे ऊ की बड़े ऊ की मात्रा और स, रा में एक की मात्रा दूसरे किनारे, का में छोटी की मात्रा, ना में बड़े आ की मात्रा, रा में एक की मात्रा किनारे पर, पारा पर जाकर, जा में बड़े आ की मात्रा, का कर जाकर मछलियाँ खाना चाहता था। म और छ मछ, ला में छोटी की मात्रा, या में बड़े आ की मात्रा, चंद्र बिंदु। मछलियाँ खाना, खा में बड़े आ की मात्रा, ना में भी बड़े आ की मात्रा, खाना चाहता, चा में बड़े आ की मात्रा और हा चाह, ता में बड़े आ की मात्रा ता चाहता, था में बड़े आ की मात्रा था। लेकिन वह नदी पार करने में असमर्थ था। लेकिन वह ला में एक की मात्रा, का में छोटी की मात्रा और ना लेकिन, वह व और ह वह, नदी न, दा में बड़ी की मात्रा नदी पार, पा में बड़े आ की मात्रा और रा पार, करने का रा कर, ना में एक की मात्रा ने करने, मा में एक की मात्रा अनुस्वार बिंदु में असमर्थ था, असमर्थ आ स म था में रेफ की मात्रा असमर्थ था, था में बड़े आ की मात्रा था, विराम लिखेंगे। वह ऊंट के पास गया, वह व और हा वह, ऊंट के पास बड़ा ऊ चंद्र बिंदु और टा ऊंट, का में एक की मात्रा के पास, पा में बड़े आ की मात्रा और स पास गया, गा या में बड़े आ की मात्रा या गया। वह ऊंट के पास गया तथा उसे बताया कि, त था में बड़े आ की मात्रा तथा उसे छोटा ऊ सा में एक की मात्रा उसे बताया कि, ब ता में बड़े आ की मात्रा या में भी बड़े आ की मात्रा बताया, का में छोटी की मात्रा कि, तथा उसे बताया कि नदी के दूसरे किनारे पर, न दा में बड़ी की मात्रा नदी, का में एक की मात्रा के, दा में बड़े ऊ की मात्रा और सा दूसरा में एक की मात्रा रे दूसरे किनारे, का में छोटी की मात्रा, ना में बड़े आ की मात्रा, रा में एक की मात्रा किनारे पर, नदी के दूसरे किनारे पर गन्नों का एक अच्छा खेत है। किनारे पर, पारा पर गन्ने का, गा आधा ना, ना में एक की मात्रा गन्ने का, का में एक की मात्रा का, गन्नों नहीं लिखेंगे गन्ने लिखेंगे, ठीक है, ध्यान रखना है, गन्ने लिखना है। गन्ने का एक, ए और का एक बहुत अच्छा खेत है। एक बहुत बा, हा में छोटे उ की मात्रा और ता बहुत अच्छा, छोटा आ आधा चा, छा में बड़े आ की मात्रा अच्छा, खेत, खा में एक की मात्रा और ता खेत है, हा में ए की मात्रा है, जिसमें बहुत मीठे और रसदार गन्ने हैं। जा में छोटी की मात्रा और सा जिस, माँ में एक की मात्रा अनुस्वार बिंदु जिसमें बहुत बा, हा में छोटे उ की मात्रा और ता बहुत मीठे, माँ में बड़ी की मात्रा ठा में एक की मात्रा मीठे और औ लिखेंगे और और रसदार, रा और सा रस, दा में बड़े आ की मात्रा और रा रसदार गन्ने हैं। गा ना और ना के साथ एक ही मात्रा गन्ने, हा में ऐ की मात्रा अनुस्वार बिंदु गन्ने हैं। आओ नदी के दूसरे किनारे पर चलें, विराम लिखेंगे, आगे लिखेंगे आओ, बड़ा आ और ओ, आओ न, दा में बड़ी की मात्रा नदी के, का में एक की मात्रा के दूसरे, दा में बड़े उ की मात्रा और सा दूस, रा में एक की मात्रा रे दूसरे किनारे, का में छोटी की मात्रा की, ना में बड़े आ की मात्रा रा में एक की मात्रा किनारे पर, पारा पर चलें, चा ला में एक की मात्रा अनुस्वार बिंदु चलें, नदी के दूसरे किनारे पर चलें। ऊंट तुरंत ही गीदड़ को अपनी पीठ पर बैठाकर, विराम लिखेंगे, आगे लिखेंगे ऊंट, बड़ा ऊ और चंद्र बिंदु और टा ऊंट, तुरंत ही ता में छोटे ऊ की मात्रा रा में अनुस्वार बिंदु और ता, तुरंत ही हा में बड़ी की मात्रा ही गीदड़ को अपनी पीठ पर बैठाकर, तुरंत ही गीदड़ को गा में बड़ी की मात्रा दा औड़ा दड़ गीदड़ को, का में ओ की मात्रा को, अपनी आ और पा अप, ना में बड़ी की मात्रा अपनी, पीठ पर, पा में बड़ी की मात्रा और ठा पीठ, पारा पर बैठाकर, बा में ऐ की मात्रा, ठा में बड़े आ की मात्रा बैठा, कारा कर बैठा कर, पीठ पर बैठाकर नदी के उस पार ले गया, नदी के उस पार ले गया। न दा में बड़ी की मात्रा नदी, का में एक की मात्रा के, उस पार, उ सा उस, पा में बड़े आ की मात्रा और रा पार, ला में एक की मात्रा ले, ग या में बड़े आ की मात्रा या ले गया। विराम लिखेंगे। आगे लिखेंगे नदी के दूसरे किनारे पर, नदी के दूसरे किनारे पर न दा में बड़ी की मात्रा नदी के, का में एक की मात्रा के, दूसरे किनारे पर, दा में बड़े उ की मात्रा और सा दूस, रा में एक की मात्रा रे दूसरे किनारे, का में छोटी की मात्रा ना में बड़े आ की मात्रा और रा में एक की मात्रा किनारे पर, पारा पर, नदी के दूसरे किनारे पर पहुंचकर गीदड़ पा हा में छोटे उ की मात्रा चंद्रबिंदु और चा पहुंच, कारा कर पहुंचकर गीदड़, गा में बड़ी की मात्रा दा और ड़ा गीदड़ उछल कर नीचे आया, उछल कर नीचे आया, छोटा ऊ छ और ला उछल, कारा कर उछल कर नीचे आया, ना में बड़ी की मात्रा चा में एक की मात्रा नीचे आया, बड़ा आ या में बड़े आ की मात्रा आया, उछल कर नीचे आया और मछलियाँ और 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 मछलियाँ माँ और छा मछलियाँ ला में छोटी की मात्रा या में बड़े आ की मात्रा चंद्र बिंदु, मछलियाँ खाने खाना शुरू कर दिया, मछलियाँ खाना शुरू कर दिया, खा में बड़े आ की मात्रा ना में बड़े आ की मात्रा खाना शुरू, शा में छोटे उ की मात्रा रा में बड़े उ की मात्रा शुरू, का रा कर, दा में छोटी की मात्रा या में बड़े आ की मात्रा शुरू कर दिया।
ऊंट गन्ना खाने के लिए विराम लिखेंगे। आगे लिखेंगे ऊंट, बड़ा ऊ चंद्र बिंदु और टा ऊंट गन्ने खाने के लिए गा आधा ना, ना में एक ही मात्रा गन्ने खाने, खा में बड़े की मात्रा ना में एक की मात्रा खाने के लिए, का में एक ही मात्रा के, ला में छोटी ई की मात्रा और ए खाने के लिए, ऊंट गन्ने खाने के लिए गन्ने के खेत में चला गया। गा और ना में एक ही मात्रा, आ, गा आधा ना, ना में एक ही मात्रा गन्ने के, का में एक ही मात्रा के खेत, खा में एक ही मात्रा और ता खेत, मा में एक ही मात्रा अनुसार बिंदु में चला, च ला में बड़े की मात्रा चला, गा और या में बड़े की मात्रा या चला गया। आगे लिखेंगे गीदड़ ने भरपेट खाया और, गीदड़ ने भरपेट खाया और, गा में बड़ी की मात्रा दा औड़ा गीदड़ ने, ना में एक की मात्रा ने, भरपेट भारा भर, पा में एक की मात्रा और टा पेट खाया, खा में बड़े की मात्रा या में भी बड़े की मात्रा खाया और, और भर पेट खाया और तेजी से गन्ने के खेत के, और तेजी से ता में एक ही मात्रा, जा में बड़ी की मात्रा तेजी से, सा में एक ही मात्रा से गन्ने के खेत के, गा आधा ना, ना में एक ही मात्रा गन्ने के, का में एक ही मात्रा के, खेत के, खा में एक ही मात्रा और ता खेत के, का में एक ही मात्रा के चारों ओर दौड़ने लगा, के चारों ओर चा रा में ओ की मात्रा चारों ओर, ओ और और दौड़ने लगा, दा में औ की मात्रा और दौड़, ना में एक की मात्रा ने दौड़ने लगा और जोर जोर से चिल्लाने लगा। और जोर जोर से, जा में ओ की मात्रा और आ जोर, फिर जा में ओ की मात्रा और आ जोर, जोर जोर से, सा में एक की मात्रा से चिल्लाने, चा में छोटी की मात्रा ला आधा ला यानी कि, और ला में बड़े आ की मात्रा, ना में एक की मात्रा चिल्लाने लगा, ला गा में बड़े आ की मात्रा गा लगा। विराम लिख देंगे। गीदड़ की आवाज सुनकर, गा में बड़ी की मात्रा दा और दड़ गीदड़ की, का में बड़ी की मात्रा की आवाज बड़ा आ, वा में बड़े आ की मात्रा और ज आवाज सुनकर, सा में छोटे उ की मात्रा और ना सुन, का कर सुनकर, किसान दौड़कर आया, किसान दौड़कर आया, का में छोटी की मात्रा, सा में बड़े आ की मात्रा और ना किसान दौड़कर आया, दा में औ की मात्रा औड़ा दौड़, का कर दौड़कर आया, बड़ा आ या में बड़े आ की मात्रा दौड़कर आया, और गन्ने के खेत में, और, और गन्ने गा आधा ना, ना में एक की मात्रा गन्ने के, का में एक की मात्रा के, खेत में, खा में एक की मात्रा और त खेत, मा में एक की मात्रा अनुसार बिंदु, गन्ने के खेत में ऊंट को पाकर, बड़ा ऊ और चंद्र बिंदु और टा ऊंट को पाकर, का में ओ की मात्रा को पाकर, पा में बड़े आ की मात्रा का और आकर, पाकर ऊंट को, बड़ा ऊ और चंद्र बिंदु और टा ऊंट, का में ओ की मात्रा को, ऊंट को, ऊंट को डंडे से पीटने लगा। डा में अनुसार बिंदु और डा में एक की मात्रा डंडे, सा में एक की मात्रा से पीटने, पा में बड़ी की मात्रा टा और ना में एक की मात्रा ने पीटने, ला गा में बड़े आ की मात्रा लगा। विराम लिखेंगे। ऊंट नदी की तरफ भागा, बड़ा ऊ और चंद्र बिंदु और टा ऊंट, न दा में बड़ी की मात्रा नदी, का में बड़ी की मात्रा की तरफ, ता र और फा तरफ, भागा, भा में बड़े आ की मात्रा, गा में भी बड़े आ की मात्रा भागा, गीदड़ कूदकर उसकी पीठ पर बैठ गया। गा में बड़ी की मात्रा दा औड़ा दड़ गीदड़ कूद कर, का में बड़े ऊ की मात्रा और दा कूद, कारा कर कूद कर उसकी, छोटा ऊ और सा उस, का में बड़ी की मात्रा उसकी पीठ पर बैठ गया, पा में बड़ी की मात्रा और ठा पीठ, पारा पर बैठ गया, बा में अ की मात्रा और ठा बैठ, ग या में बड़े की मात्रा गया, विराम लिख देंगे। आगे लिखेंगे ऊँट ने गीदड़ से पूछा, यहीं पर लिखेंगे बड़ा ऊ और चंद्र बिंदु और टा, ऊँट ने ना में एक की मात्रा ने गीदड़ से पूछा, गा में बड़ी की मात्रा दा औड़ा गीदड़ से पूछा, सा में एक की मात्रा से पूछा, पा में बड़े ऊ की मात्रा, छा में बड़े आ की मात्रा पूछा, तुम चिल्लाने क्यों लगे थे। ता में छोटे ऊ की मात्रा और मा तुम, चा में छोटे की मात्रा आधा ला, ला में बड़े आ की मात्रा, ना में एक की मात्रा चिल्लाने क्यों, आधा का या में ओ की मात्रा अनुसार बिंदु क्यों लगे, ल गा में एक की मात्रा लगे थे, था में एक की मात्रा थे, तुम चिल्लाने क्यों लगे थे। गीदड़ ने उत्तर दिया, गा में बड़ी की मात्रा दा औड़ा गीदड़, ना में एक की मात्रा ने उत्तर छोटा ऊ ता के साथ आधा ता और रा उत्तर दिया, दा में छोटे ई की मात्रा या में बड़ा की मात्रा दिया। मैं अच्छा भोजन करने के बाद, माँ में ऐ की मात्रा अनुसार बिंदु मैं अच्छा भोजन करने के बाद, अच्छा छोटा आ आधा चा छा में बड़े की मात्रा अच्छा भोजन, भा में ओ की मात्रा जा और ना जन भोजन करने, कारा कर ना में एक की मात्रा ने करने के, का में एक की मात्रा के बाद, बा में बड़े की मात्रा और दा बाद। मैं अच्छा भोजन करने के बाद गाना पसंद करता हूँ। गा में बड़े की मात्रा, ना में भी बड़े की मात्रा गाना, पा सा में अनुसार बिंदु और दा पसंद करता, कारा कर ता में बड़े की मात्रा करता, हा में बड़े ऊ की मात्रा चंद्र बिंदु, गाना पसंद करता हूँ। विराम लिखेंगे। ऊंट ने गीदड़ को सबक सिखाने की सोची। बड़ा ऊ और चंद्र बिंदु और टा ऊंट, ना में एक की मात्रा ने, गीदड़ को, गा में बड़ी की मात्रा दा और गीदड़ को, का में ओ की मात्रा को, सबक, सा ब और का सबक सिखाने, सा में छोटी की मात्रा, खा में बड़िया की मात्रा, ना में एक की मात्रा सिखाने की, का में बड़ी की मात्रा की सोची, सा में ओ की मात्रा, चा में बड़ी की मात्रा सोची, और बोला, और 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 बोला, बा में ओ की मात्रा, ला में बड़िया की मात्रा बोला। मैं अच्छा भोजन करने के बाद, माँ में ए की मात्रा अनुसार बिंदु मैं अच्छा, आ आधा चा छा में बड़िया की मात्रा अच्छा भोजन करने के बाद, भा में ओ की मात्रा जा और न जन भोजन, का रा कर, ना में एक की मात्रा ने करने, का में एक की मात्रा के, बा में बड़िया की मात्रा और द बाद। मैं अच्छा भोजन करने के बाद लोट पोट लगाना पसंद करता हूँ। ला में ओ की मात्रा और टा लोट, पा में ओ की मात्रा और टा पोट लगाना, ल गा में बड़िया की मात्रा, ना में बड़िया की मात्रा लगाना, पा स आधा ना और द पसंद। पसंद इस तरह से भी लिखा जा सकता है, चाहे तो आप ऊपर अनुसार बिंदु लिखें, और पसंद इस तरह से भी लिखा जा सकता है, चाहे तो आप आधा ना लिखें, ठीक है। पसंद करता हूँ, का रा कर, ता में बड़िया की मात्रा ता करता, हा में बड़े उ की मात्रा चंद्र बिंदु, पसंद करता हूँ। ऊंट नदी के बीच में लोट-पोट लगाने लगा। ऊंट, बड़ा ऊ चंद्र बिंदु और टा ऊंट, नदी न, दा में बड़ी की मात्रा नदी के, के बीच में, बा में बड़ी की मात्रा और चा बीच में, मा में एक की मात्रा अनुसार बिंदु में लोट पोट लगाने लगा। ला में ओ की मात्रा और टा लोट, पा में ओ की मात्रा और टा पोट लगाने ल, गा में बड़िया की मात्रा, ना में एक की मात्रा लगाने ल, गा में बड़िया की मात्रा लगा, ठीक है, लगा। गीदड़ ऊंट की पीठ से नदी की धार में गिर गया। गीदड़, गा में बड़ी की मात्रा दा औड़ा, गीदड़ बड़ा ऊ और चंद्रबिंदु और टा ऊँट, का में बड़ी की मात्रा की पीठ से, पा में बड़ी की मात्रा और ठा पीठ, सा में एक की मात्रा से, न दा में बड़ी की मात्रा नदी में, नदी की धार में गिर गया। नदी की का में बड़ी की मात्रा की, धा में बड़ा की मात्रा और आधार, मा में एक की मात्रा अनुसार बिंदु में, गा में छोटी की मात्रा और रा गिर, गा या में बड़िया की मात्रा या गया, गिर गया। वह किसी तरह डूब, वह डूबते उतराते, वा और हा वह डूबते उतराते, डा में बड़े ऊ की मात्रा और बा डूब, ता में एक की मात्रा ते डूबते उतराते, छोटा ऊ और ता उत, रा में बड़िया की मात्रा ता में एक की मात्रा उतराते, किसी तरह से का में छोटी की मात्रा और सा में बड़ी की मात्रा किसी तरह, ता रा और हा तरह से, सा में एक की मात्रा से नदी के पार पहुंचा। न दा में बड़ी की मात्रा नदी, का में एक की मात्रा के, पा में बड़िया की मात्रा और रा पार, पा हा में छोटे उ की मात्रा चंद्र बिंदु, चा में बड़िया की मात्रा पहुंचा। विराम लिखेंगे। गीदड़ को उचित सबक मिल गया था। गा में बड़ी की मात्रा गी और दा औड़ा गीदड़ को, का में ओ की मात्रा को, उ छोटा उ, चा में छोटी की मात्रा और ता उचित सबक, सा ब और का सबक मिल, मा में छोटी की मात्रा और ला मिल चुका, चा में छोटे उ की मात्रा, का में बड़िया की मात्रा चुका, था में बड़िया की मात्रा था। विराम लिखेंगे। तो दोस्तों ये थी आज के वीडियो जिसमें हम लोगों ने हिंदी लिखने का अभ्यास किया। हिंदी लिखने का अभ्यास करने की आज की वीडियो में हमने एक छोटी सी कहानी लिखी। कहानी का नाम था कपटी_मित्र_की_कहानी। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपने वीडियो को यहाँ तक देखा होगा। और जिन साथियों ने यहाँ तक हमारी वीडियो देखी है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो लाइक कर देना हमारे इस वीडियो को और हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। हमने अपने चैनल पर आप लोगों को बहुत सरल और बहुत ही व्यवहारिक तरीके से हिंदी लिखना पढ़ना सिखाया है। मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंदी।